जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस साल शुरुआत से लेकर अभी तक कई सारी ऐसी मूवीज़ रिलीज़ हुई हैं जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर कमाई के नए कीर्तिमान भी बना दिए और उनसे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशंस थी भी नहीं। ऐसे में अगर हम पुष्पा की बात करें तो पुष्पा शायद ऐसी एक मूवी थी जिसका कि हिंदी सर्किट में बिल्कुल भी प्रमोशन नहीं किया गया था, लेकिन उसके बाद भी उसको हिंदी में रिलीज़ किया गया और हिंदी में सिर्फ और सिर्फ माउथ पब्लिसिटी के दम पर, मतलब जो पब्लिक एक दूसरे को बताती है उसके दम पर इस मूवी ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया और कमाई के मामले में तो फिर क्या ही बोले। तो ऐसे में pushpa 2 का इंतजार भी अब काफ़ी लोग कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन चंद मूवीज़ के बारे में जिसको कि लेकर मार्केट में बज़ बना हुआ है और पब्लिक उनको लेकर खास इंतजार भी कर रही है। हालांकि इसमें एक चौंकाने वाली बात यह है कि पुष्पा को अगर छोड़ दें तो शाहरुख खान इसमें भी डोमिनेट करते हुए नजर आ रहे हैं। अब एक तरफ तो उनको बॉयकॉट के लेकर मांग चल रही है और दूसरी तरफ अगर इस तरह की बातें आती हैं कि भाई शाहरुख खान की मूवी का इतना बेसब्री से इंतजार हो रहा है तो फिर थोड़ा बहुत तो हैरान परेशान इंसान हो ही जाता है। दक्षिण भारतीय फिल्मों के सुपरस्टार allu arjun की फिल्म पुष्पा ने बॉक्स ऑफिस पर कई बड़ी फिल्मों को पटकनी देकर शानदार कमाई का रिकॉर्ड बनाया है। दक्षिण भारत से लेकर उत्तर भारत के दर्शकों का फिल्म को भरपूर प्यार मिला। हर कोई फिल्म के दूसरे पार्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहा है। allu arjun की फिल्म pushpa 2 को आने वाला समय में पैन इंडिया की मच अवेटेड मूवीज में से एक माना जा रहा है। इन सब के बीच में खबर है कि मोस्ट अवेटेड फिल्मों की लिस्ट में allu arjun की फिल्म pushpa 2 ने शाहरुख खान की पठान, सलमान खान की tiger 3 को पीछे छोड़ दिया। और मैक्स मीडिया ने 18 अक्टूबर 2022 को अपने ट्विटर हैंडल पर एक लिस्ट जारी करी। इस लिस्ट में pushpa 2 साल 2023 की मोस्ट अवेटेड मूवीज में टॉप पर है। pushpa 2 के बाद दूसरे स्थान पर शाहरुख खान की फिल्म पठान, तीसरे नंबर पर सलमान की tiger 3 और इसके अलावा चौथे और पांचवें नंबर पर शाहरुख खान की फिल्म Jawan और डंकी। मतलब टॉप 5 में से 3 फिल्में शाहरुख की हैं, हालांकि वो टॉप नहीं कर रहे हैं। बता दें कि पुष्पा द राइज 17 दिसंबर 2021 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। सुकुमार के डायरेक्शन में बनी एक्शन थ्रिलर फिल्म पुष्पा को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषा में रिलीज किया गया था। पुष्पा ने दुनिया भर में कुल 325 करोड़ रुपए का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और इस फिल्म ने सिर्फ हिंदी भाषा में ही 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया था। नॉर्थ बेल्ट में 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा छूने वाली पुष्पा पांचवी साउथ इंडियन मूवी। पुष्पा की तरह ही 83 को भी हिंदी के अलावा सभी दक्षिण भारतीय भाषाओं और थ्री डी फॉर्मेट में रिलीज किया गया था। रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण की यह फिल्म 83 विश्व कप में भारतीय क्रिकेट टीम की जीत पर आधारित थी, जो कि दर्शकों को बिल्कुल प्रभावित नहीं कर पाई थी। इस फिल्म ने 19 दिनों में मात्र 101 करोड़ रुपए की कमाई करी थी। वहीं allu arjun की फिल्म मात्र 2 दिनों में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ रुपए के अधिक का बिजनेस करके चली गई थी। तो उस समय इन दोनों मूवीज की सीधी टक्कर हुई थी। तो ऐसे में माना यह जा रहा था कि 83 का फ्लॉप होना किसी डिजास्टर से कम नहीं। रणवीर सिंह उस समय सिम्बा की सफलता के बाद आगे बढ़ ही रहे थे और दीपिका पादुकोण के बारे में तो क्या ही कहें। साथ ही साथ जो टॉपिक था वो टॉपिक भी ऐसा था जिससे कि हर एक भारतीय अपना जुड़ाव महसूस करता है। 83 का वर्ल्ड कप आज की जनरेशन में से अधिकतर लोगों ने देखा नहीं था, तो ऐसे में उम्मीद ये करी जा रही थी कि जिन लोगों ने 83 का वर्ल्ड कप नहीं देखा है वो सभी लोग इस वर्ल्ड कप को देखने में रुचि ज़रूर दिखाएंगे, लेकिन किसी ने भी इस मूवी को देखने में रुचि नहीं दिखाई और रणवीर सिंह दीपिका पादुकोण की 83 बुरी तरह से फ्लॉप हुई थी।
हालांकि उसी के साथ रिलीज हुई पुष्पा ने नए कीर्तिमान गाड़े थे, जैसा कि मैंने आपको बताया, और अब आने वाले समय में pushpa 2 को लेकर भी कुछ ऐसा ही बज़ है। आपको बता दूं कि KGF जब रिलीज हुई थी तो वो भी 80 करोड़ के बजट में बनी थी और उसने 250 करोड़ की कमाई करी थी। लेकिन जब KGF 2 आई तो वो 100 करोड़ के बजट में बनी और उसने 1200 करोड़ रुपए कमाए थे। और कुछ ऐसा ही हाल bahubali 2 के साथ भी है। मतलब सेकंड पार्ट जब जब इन मूवीज़ का आया है उन सभी ने काफ़ी अच्छी कमाई करी। तो ऐसे में pushpa 2 से भी उम्मीद करी जा रही है कि वो कम से कम 800 से 1000 करोड़ रुपए का तो बिजनेस करेगी। हालांकि इसके साथ जो बाकी की चार मूवीज़ रिलीज होने वाली हैं वो चारों की चारों बॉलीवुड की हैं। वो चारों में से 3 शाहरुख खान की और एक सलमान खान की है। अब देखना ये होगा कि क्या सलमान खान टाइगर फ्रेंचाइज, जो कि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, उसकी मूवी को लेकर आगे बढ़ पाते हैं या अब यहाँ पर टाइगर फ्रेंचाइजी पे फुल स्टॉप लग जाएगा। इसके अलावा शाहरुख खान ने तो एक के बाद एक अपने पत्ते खोल दिए हैं। हालांकि अगले साल की शुरुआत में सबसे पहले पठान उनकी रिलीज़ होगी और उसके बाद समझ में आएगा कि शाहरुख खान कितने पानी में है और कितने बाहर। आप लोगों को क्या लगता है इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।